Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज का जो मेरा वीडियो है, आ, मैं ये वीडियो नहीं <laughs> अपलोड करना चाहता था, लेकिन ये क्वेश्चन मुझे इतना रिपीटेडली इतना सुनने मिला, इतना लोगों ने यही क्वेश्चन पूछा, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ just for you all guys कि ठीक है, क्योंकि समटाइम्स आंसर करने में डिले हो जाता है, मैं भी मेरे पर्सनल काम में बिजी रहता हूँ। सो ठीक है, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के जस्ट नॉलेज के लिए, बट उससे पहले ठीक है मैं बना रहा हूँ, लेकिन सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि ठीक है आपका सपोर्ट एंड प्यार मिलता है तभी मेरे मन में होता है कि ठीक है मुझे और वीडियोस डालना चाहिए ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो। मेरा ऐसा कोई प्लानिंग नहीं है कि मैं आप लोगों से कुछ लूँ बदले में, नहीं, निस्वार्थ भाव से मैं करता हूँ, मुझे कहीं से भी नॉलेज मिलता है और मैं वो आप लोगों में बांट देता हूँ। तो शुरू करते हैं, ठीक है, टाइम को वेस्ट ना करते हुए। तो जो मेरा आज का जो कंटेंट है, मतलब जो मैं लेके आने वाला हूँ वो ये है कि लोग पूछते हैं कि अभी मुझे offer letter मिल गया, अभी Joining लेटर कब मिलेगा, कि Joining लेटर का क्या सीन है। दोस्त ऐसा कुछ नहीं है, एक ही लेटर है टीसीएस में, वो आपको वही offer letter है और आपका वही Joining लेटर है। फ़र्क इतना है कि जब आप आई बिगेन से offer letter एक्सेप्ट करते हो अपना Joining डेट दे करके, तो वो आपका offer letter हो गया, ठीक है। एंड Joining के बाद जब आप Joining के टाइम पे उसी चीज़ को साइन करके भेजते हो, यानी कि आपने एक्सेप्ट किया है उस offer letter को डाउनलोड करके उस पर साइन करके, जब आप एचआर टीम को जमा करते हो, उसके बाद ही सेम offer letter में कुछ चीज़ें ऐड करके वो वही आपको रिवर्ट आता है, तो वही आपका Joining लेटर हो गया, वो कुछ अलग नहीं है। Joining लेटर हमेशा Joining के बाद मिलता है, Joining से पहले कोई लेटर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यही है offer letter और Joining लेटर, इसमें कंफ्यूज मत हो। offer letter मिल गया ना तो बस टेंशन फ्री हो जाओ। और आपका रहा बात Joining का कि कब होगा Joining, कब होगा, कब होगा, कॉल नहीं आ रहे, मैसेज नहीं आ रहे, नहीं आते हैं कॉल मैसेज। हाँ, एक फॉर्मल कॉल, फॉर्मल मेल आता ज़रूर होगा हमेशा कि आपका Joining डेट इतने को, इतने को, इतने को आप ज्वाइन होने वाले हो, ये वो चीज़ें। एक मेल आता होगा फॉर्मल, ठीक है, जो कि ऑटोमेटिक होता होगा, मतलब उस पर आप रिप्लाई नहीं कर सकते, सिस्टम जनरेटेड मेल होता है, वो आता रहेगा। उसके अलावा कोई भी अगर आपको अदर मेल चाहिए एचआर टीम से तो इनिशिएट आपको करना है, आप उनको पहले मेल करो ऑनबोर्डिंग टीम को, ऑनबोर्डिंग मैनेजर को और एचआर मैनेजर को, और आपका जो क्वेरी है वहाँ पे डालो और देन वो आपको रिवर्ट करेंगे, ठीक है, कि आपका Joining में डिले क्यों हो रहा है, कब होगा, आपको आपको मेल कब चाहिए, मतलब डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए उनसे आपको मेल कब चाहिए, जो भी आपका क्वेश्चन है आप उनको ड्रॉप करके रखो। और आपके सारे मेल पे रिप्लाई करते नहीं बैठते वो, तो ठीक है। फिर भी आपको ज़्यादा जानना है तो मेल करते रहो, रिमाइंडर रिमाइंडर रिमाइंडर, और इस तरीके से अपना डाउट क्लियर करो। बस इतना ही था।